चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार हमारे YouTube channel trading with SP में। दोस्तों आज की वीडियो में देखने वाले हैं कि CPR होता क्या है और इसका इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हो लाखों रुपए कमाने के लिए, और साथ ही में हम देखेंगे कि two days pivot CPR relationship होता क्या है। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि CPR होता क्या है। तो दोस्तों CPR जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक चार्ट है। सपोज ट्वेंटी फाइव रुपीज़ इसकी ओपनिंग प्राइस थी, ट्वेंटी लोअर, थर्टी फाइव हायर और थर्टी टू पे ये क्लोज हुआ। अगर हम इस चार्ट की अगर हम पिवोट लाइन ड्रॉ करते हैं तो पिवोट का फॉर्मूला हमें जैसे मालूम है high plus low plus close divide by three, तो वो हो गया thirty five plus twenty plus thirty two divide by three, तो वो आएगा ट्वेंटी नाइन। मतलब कि जो पिवोट की जो Central Pivot की लाइन है वो हमने ड्रॉ कर ली ट्वेंटी नाइन पे। अब ये जो ये जो लाइन है सेंट्रल की, ये समझ लो कि ये जो लाइन है ये है पिवोट की। अब यहाँ पे क्या चाहिए है कि मैंने ये टीसी और बीसी ये लाइंस क्या ड्रॉ की है। तो बीसी लाइन के लिए हमने फॉर्मूला इस्तेमाल किया है high plus low divide by two, मतलब thirty five plus twenty divide by two, तो वो आ जाएगा ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव। अब ये जो नीचे की लाइन है ये हमने प्लॉट की है ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव पे। अब बीसी से लेके पिवोट तक का डिस्टेंस है, अब ये था ट्वेंटी नाइन पे, ये है ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव पे, मतलब कि वन पॉइंट फाइव का डिफरेंस है। तो उतने ही डिफरेंस है, मतलब कि पिवोट लाइन से उतने ही डिफरेंस पे वन पॉइंट फाइव के डिफरेंस पे हम एक ऊपर भी एक लाइन बना लेंगे और उस लाइन को हम कहेंगे कि ये है टीसी की लाइन। अब यहाँ पे टीसी मतलब टॉप Central Pivot लाइन और बीसी मतलब बॉटम Central Pivot लाइन। तो ये तो हो गया टीसी, बीसी और पिवोट के बारे में। तो अब हम देखेंगे कुछ बेसिक रूल्स होते हैं कि CPR कैसे प्लॉट करना है, अगर CPR आइडेंटिफाई कैसे करना है। अगर CPR की रेंज जो है वो नैरो होगी, मतलब कि अगर narrow CPR होगा तो हम ये मान के चलते हैं कि उस दिन ट्रेंडिंग आ सकती है, मतलब कि ये ट्रेंडिंग डे हो सकता है। और अगर CPR वाइड होगा तो हम ये समझते हैं कि साइडवेज डे हो सकता है। अब इसे हम कैसे प्रॉपरली एनालिसिस करते हैं ये हम देखते हैं। अब सबसे पहला अगर CPR की, अब हम ये देख रहे हैं कि two days pivot relationship, pivot CPR relationship, मतलब कि अगर ये प्रीवियस डे का CPR है, मतलब कल का अगर ये CPR है और आज का अगर हम CPR प्लॉट करते हैं मार्केट शुरू होने से पहले ही, तो ये हो गया प्रीवियस डे CPR और ये हो गया करंट डे CPR। अब ये CPR प्लॉट कैसे करना है ये तो हमने देख लिया फॉर्मूले के साथ। अगर आपको ऐसा सिनेरियो दिखता है कि आज का जो CPR बन रहा है वो कल के CPR से ऊपर बन रहा है, मतलब कि हायर वैल्यू पे बन रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि आज का जो डे है वो बुलिश हो सकता है।
अब इसका हम एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे एक वाइडर CPR था। अब वाइडर CPR मतलब हमें मालूम है कि डे साइडवेज रहता है, तो आप देख सकते हो कि मोस्टली यहाँ पे डे साइडवे ही था। पर हाँ, हम यहाँ पे देख रहे हैं हायर वैल्यू के बारे में। अब इस CPR के कंपेयर में ये CPR जो है ये है हायर वैल्यू पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पे ओपन हुआ और उसके साथ यहाँ पे इतना बड़ा मोमेंट यहाँ पे हमें देखने को मिला। अब ये है ऑलमोस्ट वन परसेंट का मोमेंट। जैसे ही हमें पता चला कि हायर वैल्यू है और मार्केट जो है वो CPR के ऊपर अगर है, दोस्तों CPR वैलिड तब भी रहता है जब कभी प्राइस जो है वो CPR के अबव ट्रेड करता है। मतलब हम यहाँ पे बुलिश को अगर प्रेफर कर रहे हैं तो मिनिमम क्राइटेरिया ये है, हमारा सबसे पहला क्राइटेरिया ये है कि करंट प्राइस जो है वो CPR के ऊपर होनी चाहिए। अगर करंट प्राइस जो है वो CPR के नीचे है तो वो CPR वैलिड नहीं रहेगा। अगर हम हायर वैल्यू के लिए CPR देख रहे हैं तो करंट प्राइस जो है वो CPR के ऊपर ही होनी चाहिए। ये तो हो गया पहला सिनेरियो हायर वैल्यू। अगर ओवरलैपिंग हायर वैल्यू रहा, मतलब कि ये प्रीवियस डे था और उसके जस्ट ऊपर थोड़ा सा थोड़ा सा ही ऊपर फिर से एक CPR बना, तो हम यहाँ पे कहते हैं कि मॉडरेटली बुलिश डे यहाँ पे हो सकता है। अब हम इसको चार्ट में अगर देखते हैं, यहाँ पे देखो एक CPR था और यहाँ पे नेक्स्ट CPR, बट ये ओवरलैपिंग था, मतलब जस्ट थोड़ा सा ही ऊपर था, बहुत हायर वैल्यू नहीं थी इसकी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमें अच्छा सा एक मॉडरेटली बुलिश मूव दिखा है, यहाँ पे हायर बुलिश मूव दिखा है, पर जस्ट एक एक्सपेक्ट कर लो कि यहाँ पे मॉडरेट भी दिख सकता था। और वही अगर हम उसके नेक्स्ट देखते हैं, अब यहाँ पे हायर वैल्यू था बट मार्केट की क्लोजिंग प्राइस जो है वो CPR, मार्केट के ओपनिंग प्राइस जो है वो CPR के ऊपर नहीं थी, तो ये CPR वैलिड ही नहीं रहा दोस्तों। इसलिए आप यहाँ पे ये नहीं कह सकते कि यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ रहा है। अगर आपको नहीं आ रहा होगा तो आप कोई भी डाउट मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे पूछ सकते हैं दोस्तों। तो चलिए चलते हैं अगले CPR की तरफ। लोअर वैल्यू CPR, ये एग्जैक्ट ऑपोजिट है जो हमने फर्स्ट देखा था हायर वैल्यू, मतलब कि प्रीवियस डे CPR जो है वो करंट डे CPR से ऊपर होगा, मतलब कि करंट डे CPR जो है वो अच्छा सा नीचे होगा प्रीवियस डे के कंपेयर में। तो यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे बेरिश डे होगा। सॉरी दोस्तों, मैंने यहाँ पे बाय मिस्टेकली बुलिश कर दिया है, बट यहाँ पे हम बेरिश डे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर हम यही अगर चार्ट पे देखते हैं तो यहाँ पे जो है वो लोअर वैल्यूज़ आ गई। अब लोअर वैल्यू आने के बाद यहाँ पे हमें जो है वो प्राइस cpr के ऊपर देखने को मिला। अगर cpr के ऊपर प्राइस है तो ये cpr वैलिड नहीं होगा। तो फिर आप ये कहोगे कि फिर भी आपने ये एग्जांपल क्यों दिखाया? तो मैंने आपको ये एग्जांपल इसलिए दिखाया क्योंकि मार्केट जब ओपन हुआ तब तो cpr के ऊपर ऊपर हुआ, ओपन हुआ, ठीक है, बट जब मार्केट cpr के नीचे आ गया तो आप यहाँ से एक बेरिश मूव एक्सपेक्ट कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे हमें मालूम है कि वैल्यू जो है वो लोअर वैल्यू है cpr की। ये तो हो गया लोअर वैल्यू। अब इसी के सेम इसी की तरह है ओवरलैपिंग लोअर वैल्यू। अब यहाँ पे ओवरलैपिंग लोअर वैल्यू का जो मीनिंग है वो है कि प्रीवियस डे के cpr करंट डे के cpr से थोड़ा सा ही ऊपर होगा, तो यहाँ पे हम मॉडरेटली बेरिश डे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब इसका अगर हम एग्जांपल देखते हैं तो यहाँ पे आप देखिए दोस्तों, ये था प्रीवियस डे cpr और ये हम समझ लेते हैं कि करंट डे cpr. अब ये टू डेज cpr रिलेशनशिप में आप देख सकते हो कि जो अगला वाला cpr है वो थोड़ा सा नीचे है। जैसे ही प्राइस cpr के नीचे ओपन, ओपन हुआ या फिर चला गया cpr के नीचे, तो आपको यहाँ पे एक अच्छा सा बेरिश मूव देखने को मिला। नेक्स्ट अगर हम cpr की बात करते हैं तो वो होता है अनचेंज्ड वैल्यू, मतलब कि प्रीवियस डे की तरह ही आज का cpr होगा। तो यहाँ पे अब दो चीज़ें हो सकती है, आइदर मार्केट साइडवेज होगा या फिर आपको ब्रेकआउट भी देखने को मिल सकता है। अब, अब इसमें भी एक ज़रा सी ट्रिक है दोस्तों, अगर करंट डे cpr जो है वो वाइड होगा, मतलब कि प्रीवियस डे भी वाइड था और करंट डे भी वाइड है, तो यहाँ पे आप साइडवेज एक्सपेक्ट कर सकते हो, या फिर प्रीवियस डे भी Narrow था आज का भी Narrow है, तो यहाँ पे आप ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर हम इसका एग्जांपल देखते हैं तो यहाँ पे आप देखिए दोस्तों कि ये सिनेरियो मार्केट में रेयरली होता है, मतलब कम ही फॉर्म होता है कि अनचेंज्ड वैल्यू का cpr. मैंने आपके लिए यहाँ पे एक एग्जांपल दिखाया है। यहाँ पे आप ये समझ लो कि ये दोनों जो है कि सेम cpr, मतलब कि cpr की वैल्यू जो है वो अनचेंज्ड रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्केट जो है वो मोस्टली साइडवेज ही रहा है। मार्केट ने अपना फर्स्ट 15 मिनट रेंज ब्रेक करने को ही काफ़ी समय लगा दिया और उसके बाद अच्छा सा ब्रेकआउट मिला है। अब इस केस में हमें दोनों भी देखने को मिले, साइडवेज भी और ब्रेकआउट भी, इसलिए मैंने ये एग्जाम्पल लगाया है। अगर हम नेक्स्ट cpr की बात करते हैं तो वो होता है आउटसाइड वैल्यू cpr, मतलब कि प्रीवियस डे जो है वो Narrow cpr था और करंट डे जो है उसका cpr जो है वो वाइडर है, या फिर आप ये कह सकते हो कि एंगल्फिंग है प्रीवियस डे cpr को करंट डे cpr एंगल्फ करता है। तो यहाँ पे जैसे कि वाइड cpr है तो हमें मालूम है मार्केट साइडवेज ही रहने वाला है, तो यहाँ पे आउटकम साइडवेज का ही होता है। अगर हम इसका एग्जांपल देखते हैं तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये था प्रीवियस डे cpr और इसको एंगल्फ कर लिया करंट डे cpr ने, जो कि था वाइड। तो यहाँ पे आप देखो कि इसने रेंज बाउंड ही चला मार्केट, मतलब कि साइडवेज ही मार्केट रहा था दिन भर।
उसके बाद नेक्स्ट और सबसे इंटरेस्टिंग जो CPR है वो वाला ये है, जिससे आप सच में लाखों रुपए कमा सकते हैं, वो है इनसाइड वैल्यू CPR. अब इनसाइड वैल्यू CPR का मतलब होता है कि प्रीवियस डे CPR जो है वो वाइड होना चाहिए। अगर CPR वाइड है और करंट डे CPR उसके अंदर है, मतलब कि इनसाइड है, उसके प्रीवियस डे के CPR के करंट डे CPR जो है वो इनसाइड में है, तो इसे हम कहते हैं इनसाइड वैल्यू CPR। और यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं ब्रेकआउट। चलिए तो इसका एग्जांपल देखते हैं। अब यहाँ पे आप देखो कि ये था प्रीवियस डे CPR और ये था नेक्स्ट डे CPR। तो करंट डे CPR में आपको इनसाइड वैल्यू देखने को मिल रहा है, मतलब कि ये जो CPR है, पहली बात तो ये Narrow है, Narrow है तो वहाँ पे भी हम ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और दूसरी बात साइमल्टेनियसली ये इनसाइड वैल्यू CPR भी, इसलिए यहाँ पे ब्रेकआउट तो कंफर्म ही था दोस्तों। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे ही इसने प्रीवियस एक बार प्रीवियस हाई को सपोर्ट लिया, प्रीवियस डे हाई को सपोर्ट लिया, एक बार रेजिस्टेंस लिया आई मीन टू से, और जब ये वो रेजिस्टेंस ब्रेकआउट करके गया तो उसने फिर से नीचे आने का नाम ही नहीं लिया और काफ़ी सा अच्छा सा एक मूवमेंट हमें देखने को मिला। ये तो हो गया दोस्तों इनसाइड वैल्यू CPR। अब आपको भी थोड़ा सा कोरिलेट करके देखना है कि हाँ, यहाँ पे इस सिनेरियो में जैसे हमने बात किया कि Narrow CPR भी है, इनसाइड भी है और प्रीवियस डे की रेंज भी ब्रेक कर दी है, तो यहाँ से एक अच्छा मूवमेंट आ सकता है। मतलब कि मल्टीपल फैक्टर कोरिलेट करके आपको देखने होंगे दोस्तों। तो ये तो हो गया इनसाइड वैल्यू के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आज के लिए था इतना ही दोस्तों, थैंक यू.